नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं Kapil Kathpal. स्वागत है आप सभी का banking financial and economic awareness के लेक्चर नंबर फाइव में। उम्मीद करता हूं आप इस यूट्यूब चैनल पे मुझे डेली फॉलो कर रहे हैं। हाँ, रोज सुबह आपकी छह बजे यहां पर banking financial economic awareness की क्लास होती है एंड इसी क्लास को आप फॉलो करते रहिए। आपके लिए कंप्लीट सिलेबस, कंप्लीट पैकेज आपके लिए लेकर आता हूं, लेकर आया हूं, जो आपके Banking Exams में बहुत ही एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है as far as the general awareness section is concerned. Okay, so आज का लेक्चर जैसा आपको टाइटल दिखा रहा होगा, this is all about the scheduled and non scheduled commercial bank. Okay, so this is all about the scheduled and non scheduled commercial banks, इनके ऊपर आज बात करेंगे। ओके, सो प्रीवियस क्लास उम्मीद करता हूं आपने देख ली होगी, जिसमें हमने आ, कुछ Banking टर्मिनोलॉजीज के ऊपर बात की थी, कुछ अकाउंटिंग टर्म्स के ऊपर बात की थी, जो आपके आने वाली क्लासेस में बहुत ही यूजफुल रहेंगी। एंड एज वेल एज हमने बेसिक डेफिनेशन ऑफ Banking भी देख लिया था। ओके, सो उम्मीद करता हूं आपको क्लासेस पसंद आ रही हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और आज है लेक्चर नंबर फाइव एंड डेली सुबह छह बजे। और इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं है तो कर लीजिएगा। हमारी गूगल प्ले स्टोर पर एक ऐप भी है StudyNiti, आप सर्च कीजिए आपको मिल जाएगा। और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि आपको आने वाले वीडियोस की जो भी अपडेट्स है, पीडीएफ्स है इसकी, वो आपको मिल जाए। And website is also there, जहां पर आपको हमारे Mock Test सीरीज अवेलेबल है। राइट, ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को, आगे बढ़ते हैं। ये कुछ मेरे बारे में आप पढ़ सकते हैं एंड जो लोग मुझे नहीं जानते हैं। एंड प्रीवियस क्लास में हमने देख लिया था what is a bank. Bank की जो बेसिक डेफिनेशन थी हमने देखा था, उसके बारे में समझा था और जाना था, राइट right. उसमें हमने एक एग्जांपल लिया था आपसे, मैंने कालीन भैया का। कालीन भैया बैंक में गए और उनको कुछ पैसे जमा करवाने थे, उन्होंने अपना अकाउंट ओपन करवाया, कैसे को डिपॉजिट करवाए, फिर उनको क्या चीज पैसे बीच में चाहिए थे, कैसे उन्होंने विड्रॉ किए पैसे, वो सब चीजें आपको बेसिक फॉर्म में बताई। आगे आज बढ़ते हैं, उसी के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। व्हाट इज अ बैंक, तो हमने टेक्निकल भाषा में सब चीजें समझ ली थी। सेक्शन फाइव वन बी क्या कहता है आपका, सेक्शन फाइव वन सी क्या कहता है, आखिरकार ये सब बात हमने कर चुके हैं, राइट। ये स्ट्रक्चर के बारे में मैंने थोड़ा सा आपको बताया था कि ये स्ट्रक्चर होती है जिसमें रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया आपका फादर एंड मदर कहलाता है हमारे इंडिया Banking इंडस्ट्री का। उसके अलावा यहां पर अब शुरुआत जो हम करने जा रहे हैं वो शुरुआत करने जा रहे हैं Commercial Bank से कि आखिरकार Commercial बैंक्स होते क्या हैं। देखो, Commercial बैंक्स को मैं दो पार्ट्स में डिवाइड करता हूं। पहला पार्ट तो आपका है that is a scheduled commercial bank और दूसरा पार्ट है आपका non scheduled commercial bank. Okay, पहला है शेड्यूल्ड Commercial Bank, दूसरा है नॉन शेड्यूल्ड Commercial Bank, जो आपके एक जो मैंने आपको टाइटल दिखाया था कि आखिरकार ये दोनों क्या होते हैं, इन दोनों के ऊपर जस्ट एक छोटी सी चर्चा करेंगे और आपको एक एक चीज के ऊपर बारीकी से समझाऊंगा।
सबसे पहले मैं यहां पर पिक करूंगा शेड्यूल्ड Commercial Bank को। शेड्यूल्ड, शेड्यूल्ड और नॉन शेड्यूल्ड। शेड्यूल का यहां पर मतलब बेसिकली ये है कि वो किसी ना किसी शेड्यूल में लिखी हुई है कोई चीज। कह सकते हैं आप लो में कहीं लिखी होती है चीज, हम कहते हैं ना लो में कहीं कानून में ये चीज लिखी हुई है, वैसे ही किसी ना किसी जगह पर ये चीज वेल डिफाइंड है, ये चीज वेल डिफाइंड है, that is the scheduled meaning. Okay, उसका मतलब है शेड्यूल। अब ये कहां पर डिफाइंड है, ये चीज नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बनता है कि आखिरकार ये चीज कहां पर डिफाइन हो सकती है जो कि आपकी शेड्यूल्ड Commercial Bank कहलाती है। देखो सबसे पहले तो हम तोड़ते हैं इस वर्ड को, कमर्शियल को और शेड्यूल को। कमर्शियल का मतलब यहां पर है कि कोई ऐसी चीज, कोई ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जो कि प्रॉफिट कमाती है, एनी ऑर्गेनाइजेशन जो कि एक प्रॉफिट कमाती है, कमर्शियल यूज के लिए है, that is a commercial. अब आप देखोगे यहां पर एक लेमन लैंग्वेज में बात करते हैं हम। लेमन लैंग्वेज में क्या बात करेंगे आप, कोई नॉर्मल भाषा में आप किसी प्रॉपर्टी को बात करते हैं तो क्या कहते हो, ये रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी है, ये कमर्शियल प्रॉपर्टी है, तो ये क्यों डिफाइन करते हो? कमर्शियल प्रॉपर्टी का मतलब होता है यानी कि ये कोई मार्केट में दुकान है जो कि आपकी दुकान है, बेसिकली शॉप है, कोई इंडस्ट्री है, तभी हम उसको कमर्शियल बोलते हैं ना। होता है ना अवैध कब्जा कर रखा है भाई साहब, वो उन्होंने रेजिडेंशियल एरिया में आपकी आ, उन्होंने दुकान खोल रखी है जबकि कमर्शियल प्रॉपर्टी नहीं है ये। ऐसे सुनने में आती होंगी आपको बातें, बहुत बार सुनी होंगी आपने अपनी रोजमर्रा की बातों में, आपने फादर मदर से सुनी होंगी कमर्शियल कमर्शियल वर्ड यूज कर, कमर्शियल प्रॉपर्टी कमर्शियल। तो यहां पर भी वही मतलब है, कमर्शियल मीन्स ऐसी कोई दुकान, ठीक है, दुकान से क्या होती है, अर्निंग होती है। ऑब्वियस है कोई चीज आपकी अर्निंग के लिए यूज की जाती है, that is a commercial thing. So same चीज कमर्शियल का यहां पर मतलब यही है कि बैंक जो कि प्रॉफिट कमा रहे हैं और वो किसी शेड्यूल में डिफाइंड है। अब यहां पर शेड्यूल क्या कहता है, शेड्यूल आपका क्या कहता है, शेड्यूल आपका कहता है कि ऐसा बैंक, ऐसा बैंक जो कि आपका reserve bank of India act 1934, RBI act 1934 के सेकंड शेड्यूल्ड में अगर डिफाइंड है, then that bank is known as the scheduled commercial bank. That bank is registered under the second schedule of the RBI act, that bank is known as the scheduled commercial bank. Okay, so ये आपका शेड्यूल्ड Commercial Bank कहलाएगा। बट यहां पर इन्होंने कहा है कि शेड्यूल्ड Commercial बैंक्स की दो कंडीशन होंगी। आखिर दो कंडीशन इन्होंने जो डिफाइन की है उन कंडीशंस को अब आगे हम देखते हैं। पहली कंडीशन क्या कहती है, पहली कंडीशन कहती है कि जो शेड्यूल्ड Commercial Bank है उसकी paid up, paid up capital जो है, और अगर उसमें रिजर्व्स को हम ऐड कर दें तो वो आपकी 5 लाख रुपए होनी चाहिए। 5 लाख रुपए मिनिमम होना चाहिए। ये इसकी पहली डेफिनेशन है। मेरे राइटिंग पे प्लीज क्षमा चाहता हूं मैं, कुछ ऐसी ही राइटिंग है। ओके, सो यहां पर आपका paid up capital plus reserve की जो आपकी डेफिनेशन है वो है कि 5 लाख रुपए इसकी होनी चाहिए। अब आपको याद हो रही होगी मेरी पहली और दूसरी और तीसरी क्लास जिसमें मैंने आपको पेड अप कैपिटल और रिजर्व्स के बारे में बताया था। अच्छा, उसमें मैंने कैपिटल और रिजर्व के बारे में बताया था, पेड अप कैपिटल के बारे में नहीं बताया था, है ना। कैपिटल के अंदर ही डिफाइन होता है पेड अप कैपिटल, वो भी देखते हैं पहले उसको। सो यहां पर आप समझो कि उन्होंने कहा है कोई ऐसा बैंक जिसकी paid up capital plus reserve अगर 5 लाख रुपए है, देन वो आपका बैंक शेड्यूल Commercial Bank की पहली कंडीशन को फुलफिल कर देगा। ठीक है, ये तो आपकी पहली कंडीशन फुलफिल हुई। ठीक है, दूसरी कंडीशन के ऊपर बात करेंगे। पहले हम ये समझते हैं आखिर पेड अप होता क्या है। कैपिटल तो आपको पता है, मैंने समझाई है। अगर किसी ने नहीं देखी क्लास तो मैं यही सजेस्ट करूंगा पहली 3 क्लासेस को मिस मत करना, क्योंकि आने वाले डेज में यही होने वाला है। मैं बार बार कोई ऐसी टर्म यूज करूंगा जो मैं पहले बता चुका हूं, तो फिर मैं वो वापस से उस टर्म पे नहीं आऊंगा। ठीक है, सो पहली 3 क्लासेस तो बेसिक बनाती हैं आपकी, वो देखनी जरूरी है। काफी सारे स्टूडेंट्स ये बोल रहे हैं कि सर पहली 3 क्लासेस क्यों कराई, सीधा डायरेक्ट इस पे आ जाते, बैंक पे आ जाते, रिजर्व बैंक पे आ जाते, आप तो ऐसे ही पर आ रहे हो। नहीं, कोई ना कोई लॉजिक होता है, इतना एक्सपीरियंस लेके ऐसे नहीं बैठा, कोई ना कोई कारण है, इस वजह से बता रहा हूँ। बाकी टीचर जहां पर आपको 10-15 चैप्टर 20 चैप्टर में आपको यहां पर Banking Awareness का कंप्लीट सिलेबस करवा देते हैं, स्टैटिक Banking Awareness का, मैं यहां पर 50 से भी ज्यादा, हो सकता है 60 क्लासेस से भी ज्यादा यहां पर आपको वीडियोस देखने मिले, और आज तो सिर्फ 5 वीडियो है, ऐसी 60 वीडियोस यानी कि 55 से 60 वीडियोस और आपको देखने को मिल सकते हैं इस चैनल पे। संयम रखिएगा, क्योंकि कोई भी ऐसी चीज छोटी से छोटी चीज नहीं होगी जो मैं आपको नहीं पढ़ाऊंगा और जो आपने कहीं पर ऐसा कोई टर्म आ जाती है अचानक एडिटोरियल में और आपने ना पढ़ी हो। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। Paid up capital, paid up capital समझते हैं। देखो, एक आप जानते हो नॉर्मल एक ग्लास ऑफ वाटर है ये आपका, ठीक है, पानी का ग्लास, दो पानी के ग्लास हम लेते हैं। ठीक है, इसमें पानी के ग्लास में जो हमने लिया, एक पानी का ग्लास आपका जो है वो आपका यहां पर, सॉरी, ओके, सो एक पानी का ग्लास जो है वो आपका यहां तक भरा हुआ है, यहां तक भरा हुआ है। ठीक है, एक पानी का ग्लास आपका पूरा भरा हुआ है, ये पूरा भरा हुआ है, दिस इज द, यहां तक भरा हुआ है, दिस इज द फुल। सो अगर मैं बात करूं यहां पर कैपिटल की, तो ये ग्लास की जो कैपेसिटी होती है, ग्लास की जो कैपेसिटी होती है, यानी कि पूरा का पूरा पानी है जो आपका, या ग्लास की capacity to fill the water and that term, अगर मैं उस टर्म को डिफाइन करना चाहूं अकाउंटिंग में या Banking में, तो उसको हम ऑथोराइज्ड कैपिटल के नाम से जानते हैं। क्या कहेंगे उसको? Authorised capital, A U T H O R I S C D, authorised capital इसको नाम देंगे। कैपेसिटी इसकी पूरा पानी भरने की इस ग्लास की कितनी है, that is known as the authorised capital in terms of the Banking. और मैं अगर बात करूं कि इतना पानी भरा हुआ है, बाकी पानी खाली है, बाकी गिलास खाली है, तो जितना पानी आपका भरा हुआ है इसमें वो आपका कहलाएगा that is the paid up capital. यानी कि कैपिटल आगे खैर कंपनी के केस में ऐसी चीजें होती हैं, authorised capital, paid up capital, called up capital, ये सब चीजें वहां आती हैं। Banking is also, bank is also a company. Okay, company क्या होती है, टाइप्स ऑफ कंपनीज कौन सी होती है, प्राइवेट, पब्लिक, सब चीजें मैं आने वाले डेज में फाइनेंशियल मार्केट करेंगे तो आपको समझाऊंगा। एंड उम्मीद करता हूँ आपने वेब सीरीज देखी होगी स्कैम 1992, अगर नहीं देखी तो आप तब तक मत देखिए जब तक आप मेरी Financial Awareness की क्लास नहीं अटेंड करते, क्योंकि जब तक आप मेरी Financial Awareness की क्लास अटेंड नहीं करेंगे तब तक आपको वो वेब सीरीज समझ में भी नहीं आएगी। ठीक है, तो यहाँ पर आपका ऑथराइज्ड और पेड अप कैपिटल का डिफरेंस एक बार फिर से समझाता हूँ क्या होता है। अभी तक काफी लोगों को समझ में नहीं आया होगा, कोई बात नहीं, मैं फिर से समझाता हूँ। देखो, मेरी पूंजी, जितनी पूंजी है मेरी, वो क्षमता कितनी है मेरी, मींस मुझे एक बिजनेस में मान लीजिए एक लाख रुपए लगाने हैं, एक लाख रुपए तक ही मुझे उस बिजनेस में लगाना है, मुझे उससे ज्यादा नहीं लगाना, क्योंकि बिजनेस को जरूरत ही नहीं है, उस बिजनेस को एक लाख रुपए से ऊपर की जरूरत ही नहीं है। और यहां पर मैं मान के चल रहा हूं कि आपको कैपिटल तो वर्ड अच्छे से डिफाइंड है, कैपिटल वर्ड में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी क्योंकि अच्छे से मैंने समझाया था। ठीक है, तो एक कैपेसिटी क्या है, उसमें मैक्सिमम कितना पैसा लगाया जा सकता है, मैक्सिमम कितनी कैपिटल लगाई जा सकती है, वो चीज होती है ऑथराइज्ड कैपिटल। यानी कि द कैपेसिटी ऑफ वाटर, अगर इससे ज्यादा आएगा तो ओवरफ्लो हो जाएगा, पानी तो बाहर बहेगा ना, तो यानी कि एक कंपनी में आप किस ऑथराइज्ड कैपिटल से ज्यादा आप कैपिटल नहीं लगा सकते। ठीक है, अब इसमें से कितनी कैपिटल आपने लगा रखी है, कितनी कैपिटल आपने लगा रखी है, वो कैपिटल आपकी कहलाएगी पेड अप कैपिटल। हो सकता है इससे ज्यादा अगर बढ़ जाए, गिलास भरता रहेगा भरता रहेगा भरता रहेगा, तो एक ना एक दिन ये ऑथराइज्ड कैपिटल के बराबर भी पहुंच जाएगा, तो उस दिन paid up capital authorised capital के इक्वल हो जाएगी।
सिंपल सा फंडा, उसमें कुछ ऐसा नहीं कि paid up capital authorise capital बन जाएगी, नहीं, paid up capital authorise capital ही होगी, इक्वल इक्वल होगी, just that's it. So starting क्या करेंगे, स्टार्टिंग कंपनी डिफाइन कर देती है हमारी कंपनी की ऑथराइज कैपिटल इतनी है कि हमारी कैपेसिटी मैक्सिमम इतनी है, और फिर धीरे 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 जितनी जितनी उसका कैपिटल चाहिए होती है कंपनी में उतनी वो डालती रहती है, और जितनी जितनी वो डालती रहती है उसको हम पेड अप कैपिटल बोलते हैं। तो यहां पर जो Banking का शेड्यूल Commercial Bank है उसकी डेफिनेशन में पहली चीज आती है paid up capital and reserve should be rupees five lakh rupees. Okay, पांच लाख रुपए यहां पर इसके paid up capital and reserve होना चाहिए। तो यानी कि पेड अप कैपिटल यानी कि जो एक बार फिलहाल अभी उसकी कैपिटल है वो आपकी अगर रिजर्व्स ऐड कर दे, रिजर्व्स बहुत सारे different different types of reserve होते हैं। यहां पर मैं इजी कराने के लिए आपको रिजर्व्स में सिर्फ सिर्फ प्रॉफिट एंड लॉस काउंट करता हूं। वैसे तो कॉमर्स के स्टूडेंट जानते हैं बहुत सारे रिजर्व्स और भी होते हैं, बट ज्यादा डीप में नहीं जाएंगे क्योंकि आपके एग्जाम पॉइंट से रिलेवेंट नहीं है। एग्जाम पॉइंट से सिर्फ इतना ही रेलेवेंट है कि रिजर्व्स में प्रॉफिट एंड लॉस होते हैं वो रिजर्व्स में आते हैं। हमने फर्स्ट सेकंड थर्ड क्लास में समझा था इसको क्यों आते हैं और कैसे आते हैं, राइट। सो चलो अब फर्स्ट डेफिनेशन पे, फर्स्ट कंडीशन में दोबारा आते हैं। It must have a paid up capital and reserve of rupees five lakh. ये तो हो गया। अगर किसी ऐसे बैंक की पेड अप कैपिटल और रिजर्व पांच लाख रुपए है तो वो डन है भाई, वो आपका शेड्यूल Commercial Bank की पहली डेफिनेशन को क्लियर करता है, पहले कंडीशन को क्लियर कर देता है, ठीक है। दूसरी कंडीशन क्या कहती है, in view of the RBI the bank must not work against the interest of the customer. Okay, so यहां पर आपका उस बैंक को कस्टमर के इंटरेस्ट के अगेंस्ट वर्क नहीं करना। अब ये डेफिनेशन कुछ देखो टेक्निकल तो है नहीं इसमें कुछ। अब इस चीज, ये तो चीज एक मापदंड कहला कह गया, ठीक है। मापदंड कहने का मतलब एक रूल कह लिया। ये तो वही बात होगी कि आप क्लास में चुपचाप बैठे रहेंगे, शोर नहीं मचाएंगे, समझ गए, लेकिन फिर भी आप शोर मचाते हो क्लास में। आप कल आज हमने जो क्लास वर्क में किया वो होमवर्क में करके लाएंगे, ये कहा जाता है, करके तो फिर भी नहीं लाते हैं, है ना। तो ये वही चीज है कि बैंक जो है वो कस्टमर के इंटरेस्ट में काम करे, वो करे ना करे अलग चीज है, वो बाद की बात है, फ्यूचर की बात है। एक बार उसको एक डिफाइन कर दिया कि हाँ वो कस्टमर के इंटरेस्ट में काम करेगा। अब ये जरूरी नहीं है कस्टमर के इंटरेस्ट में अगर काम नहीं करेगा तो उसको कुछ बिगाड़ा नहीं जा सकता, नहीं। कस्टमर के इंटरेस्ट में काम करने का मतलब ये नहीं है कि कस्टमर को आपने सर्विस दी अकेली, कि आपके कस्टमर ने कहा कि मुझे डिपॉजिट करवा दो, विड्रॉ करा दो और आपने नहीं किया, ये चीज नहीं होती। कस्टमर के इंटरेस्ट में काम करना है, यानी कस्टमर के आपके कुछ ना कुछ जो भी आपकी फंक्शंस हैं, लाइक द फंक्शंस को बेसिक हमने कल देखा था फंक्शंस के बारे में अच्छे से, एक डिपॉजिट एक लेंडिंग, दो पर्पस हमने बेसिक फंक्शन समझे थे। समझे तो क्या थे, मतलब एक बताए थे आपको, एक बैंक की डेफिनेशन का पार्ट था वो। ओके, सो उसके अलावा भी बहुत सारी चीजें होती हैं। अगर बैंक किसी भी तरह की सर्विस को मना करता है जबकि उसके अंडर वो डिफाइंड है, तो वो भी आपका against the interest of the customer जाता है, ठीक है। तो ये चीज सेकंड सेकंड कंडीशन इसकी हुई, in view of the RBI, RBI according वो किसी भी तरह के कस्टमर के इंटरेस्ट के अगेंस्ट काम नहीं करेगा। तो अगर ये दो कंडीशन फुलफिल होती हैं तो that bank is registered under the second schedule of the RBI act और उसको हम शेड्यूल Commercial Bank कह देते हैं।
अब यहां पर बात आती है कि आखिर शेड्यूल Commercial Bank कह तो दिया, बट शेड्यूल Commercial Bank यहां पर जो कहा है उसको, तो शेड्यूल Commercial Bank जो है वो आखिरकार यहां पर just a second, okay, so यहां पर अगर उसको शेड्यूल Commercial Bank जो डिफाइन तो कर दिया, बट बैंक के लिए क्या फायदा? बैंक को कह दिया पांच लाख रुपए पेड अप कैपिटल ले आओ और आप अगेंस्ट इंटरेस्ट में काम करो, और आप बैंक को क्या फायदा भाई? बैंक को क्या लेना देना अपने से? बैंक को क्या जरूरी है कि भाई शेड्यूल Commercial Bank भाई अरे आरबीआई के पास जाए, आरबीआई उसको रजिस्टर करे, फिर अलग अलग तरीके की फॉर्मेलिटीज बैंक करेगा, आखिर क्यों, क्या जरूरत है? दो रीजन है उसके पीछे। पहला रीजन रेमिटेंस, पहला रीजन है रेमिटेंस। रेमिटेंस क्या होता है? रेमिटेंस मतलब होता है transferring of the fund, transferring of the funds from one place to another place. आप यहां से पैसा कहीं और भेजते हो, क्या आपने सोचा कैसे भेजा गया पैसा वो? आप बैंक में जाते हो और बैंक में कहते हो कि ये पैसा मेरा आपके बैंक में है, ये पैसा मुझे दूसरी जगह भेजना है। लाइक दे आपका अकाउंट एसबीआई में है, आपको पैसा पीएनबी भेजना है, पीएनबी में है आपको बैंक ऑफ बड़ौदा में, जो बैंक ऑफ बड़ौदा में आपको सेंट्रल बैंक में भेजना है, यूनियन बैंक में भेजना है। आप तो बैंक को जाके इंस्ट्रक्शन दे जाते हो, वो भी एक तरह की सर्विस है, एक तरह की one of the kind of service जो आप कस्टमर को प्रोवाइड करवा रहे हो। तो वहां पर अगर मैं बात करूं कि पैसा जाता कैसे, तो वहां पर आपका जो आ, अब देखो कितने सारे इंडिया में बैंक है। मैं नॉर्मल लेमन भाषा में बात करूं तो पब्लिक जो गवर्नमेंट बैंक है, सरकारी बैंक आप उसको बोलते हैं, सहकारी बैंक बोल देते हो, स्मॉल फाइनेंस बैंक भी हो गए, पेमेंट बैंक, बहुत सारे बैंक हैं। एक एक करके डिफाइन करूंगा उनको अच्छे से, प्यार से डिफाइन करूंगा, टेक्निकल भाषा में समझाऊंगा उसको मैं। बट यहाँ पर एक बहुत सारे बैंक हैं, आपके अनगिनत बैंक सुने होंगे, तो सभी के सभी बैंक्स के आपस में जुड़े हुए हैं। क्या एसबीआई वाला पीएनबी को जानता है, पीएनबी वाला बैंक ऑफ बड़ौदा को जानता है, बैंक ऑफ बड़ौदा वाला सीबीआई को जानता है, सीबीआई वाला यूबीआई को जानता है, यूबीआई वाला यूको को जानता है, यूको वाला किसी कोऑपरेटिव बैंक को जानता है? क्या ऐसा पॉसिबल है कि मैं उसको जानता हूं, हाँ भाई बता भाई, उसको फोन करूं, अरे बंधु तेरे एसबीआई, एक एसबीआई का कस्टमर है, पीएनबी का, पीएनबी के इस कस्टमर के खाते में पैसे डालने हैं, मैं एसबीआई के एसबीआई के ब्रांच को फोन थोड़े ना करूंगा। ऑब्वियस है, हर एक ब्रांच को फोन थोड़े ना करूंगा आपके खाते में आने, हाँ भाई भेजूं क्या, ये है वो है, मतलब A B C X Y Z. तो इसके लिए एक बीच में एक ऐसा मीडिएटर होना आवश्यक है जो कि यह सब काम करे, जो कि इस चीज को एक सुकून, एक क्या कह सकते हैं उसको, शांतिपूर्ण ढंग से बनाए रखे। सो, वहां पर आपका रोल आता है आरबीआई का, इस चीज में आपका रोल आता है आरबीआई का। सो, जब भी आपको एक बैंक से दूसरे बैंक में फंड ट्रांसफर करना हो, जब भी आपको फंड एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर करना हो, सिंपल सी बात कहूं तो Reserve Bank of India act as a mediator. कैसे कैसे होता है फंड ट्रांसफर? बहुत सारे डिजिटल मोड है, आरटीजीएस है, एनईएफटी है, आईएमपीएस है, यूपीआई है, बहुत सारी चीज़ें हैं डिजिटल मोड जिनको हम कहते हैं। आने वाले क्लासेस में एक ना एक क्लास में आपको पूरा अच्छे से समझाऊंगा, एक एक को डिफाइन करूंगा, RTGS, NEFT, UPI, digital mode, Bhim pay, Aadhaar pay, QR code, बहुत सारी चीज़ें आएंगी। सो, यहाँ पर हम सिर्फ एक बात करते हैं कि जो ये सब चीज़ें मैनेज करता है वो आरबीआई मैनेज करता है। डिजिटल मोड आपके एनटीपीसी मैनेज करता है, आरटीजीएस और एनईएफटी वगैरह ये आपका Reserve Bank of India manage करता है। So Reserve Bank of India आपका, अगर आप शेड्यूल Commercial Bank है तभी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ये सर्विस आपको प्रोवाइड करवाएगा, नहीं तो नहीं करवाएगा। अगर आप शेड्यूल Commercial Bank नहीं है तो ऑब्वियस है कोई कस्टमर आपके पास आएगा तो कहेगा कि मुझे दूसरे का आरटीजीएस करनी है, तो वो क्यों आपके अकाउंट में आपका का, क्यों आपके बैंक में अकाउंट खुलवाएगा? ऑब्वियस आप उसको ऐसे सर्विस ही नहीं दे रहे जो उसको चाहिए, तो कौन ऐसा बेवकूफ़ होगा जो आपके बैंक में अकाउंट खुलवाएगा? वो तो नहीं खुलवाएगा। वो कहेगा यार मुझे तो ज़रूरत नहीं, मैं तो अपना अकाउंट उसी बैंक में खुलवाऊंगा जहाँ पेमेंट तो ट्रांसफर हो सके, यहाँ तो पेमेंट ही नहीं ट्रांसफर कर पा रहे आप। ठीक है, तो एक तो ये बहुत बड़ी एडवांटेज हुई रेमिटेंस जो कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के थ्रू होता है। दूसरा आपका financial accommodation, financial accommodation, okay. So यहां पर आपका Financial एकोमोडेशन से क्या मतलब है? देखो, सभी बैंक्स को कभी ना कभी पैसों की जरूरत पड़ती है, ऑब्वियस है। आ, वैसे तो पैसों की जरूरत क्यों पड़ती है? डिपॉजिट उसके बाद आ जाता है, लैंड करता है, और भी बहुत सारे फंक्शन होते हैं जो बैंक्स करता है, और पैसों की जरूरत बैंक्स को आती रहती है, इन्वेस्टमेंट पर्पज से भी चाहिए होता है बैंक्स को पैसे। और अगर बैंक को कहीं और से पैसा मिल रहा है, एक तो डिपॉजिटर से मिल रहा है और भी कहीं से पैसा मिल रहा है, तो आगे बैंक आगे उसको लेंड कर देता है, जिससे उसको प्रॉफिट होता है, ऑब्वियस है। तो यहां पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का एक और रोल आता है जो कि आता है Financial एकोमोडेशन के फॉर्म में, और आपने इसको सुना होगा दूसरी भाषा में, that is the monetary policy. Monetary policy आपने वर्ड सुना होगा, जिसके तहत आपके बहुत सारे टूल्स होते हैं जो Reserve Bank of India use करता है। वो मॉनेटरी टूल्स आपके कंसोलिडेटेड फॉर्म में हम Financial एकोमोडेशन बोलते हैं। यानी कि अगर किसी बैंक को पैसा चाहिए, अगर किसी बैंक को यहां पर पैसा चाहिए और यहां पर वो पैसा अगर Reserve Bank of India provide कराता है तो that is known as the financial accommodation.
That is known as the financial accommodation and the remittance facilities. ये दो यहाँ पर लिखी हुई है। So financial accommodation that is a monetary policy, remittance facility that is the RTGS NEFT. So monetary policy बहुत ही शानदार वे में यहाँ पर करवाने वाला हूँ मैं आने वाले चैप्टर्स में, और द रेमिटेंस फैसिलिटीज आपके सामने आरटीजीएस एनईएफटी भी आएंगी। ओके, सो ये दोनों की दोनों फंक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर बैंक अपना एक कह सकते हैं बैंक अगर आपका चलता रहना चाहता है निरंतर, तो ये दोनों फंक्शंस बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो इनके बिना हम एक बैंक आगे कह सकते हैं स्मूथली वर्क नहीं कर पाएगा, स्मूथली वर्क नहीं कर पाएगा, वर्क तो कर पाएगा बट स्मूथली नहीं कर पाएगा, कस्टमर्स टूटेंगे, कस्टमर्स नहीं आएंगे, ठीक है, राइट। सो यहां पर ये पूरा पूरा शेड्यूल Commercial Bank की डेफिनेशन हुई आपके सामने। दो कंडीशन फुलफिल होती है, उसकी वजह से ये आपको मिलता है एडवांटेज, और ये आपका रजिस्टर्ड है सेकंड शेड्यूल। सो याद रख लीजिएगा आरबीआई एक्ट 1934 के अंडर रजिस्टर्ड है, सेकंड शेड्यूल में रजिस्टर्ड है आपकी, और 5 लाख इसके paid up capital and reserve है, एंड ये this is the second condition, और इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव है that is the this one, right. चलो अब यहां पर शेड्यूल Commercial बैंक्स तो हमने कर लिए, अब आते हैं नॉन शेड्यूल Commercial बैंक्स कौन सकते हैं। देखो नॉन शेड्यूल Commercial Bank ऐसे बैंक जो कि शेड्यूल Commercial Bank में रजिस्टर्ड नहीं, जो शेड्यूल में रजिस्टर्ड नहीं है। अब इंडिया में कौन कौन से बैंक है जो शेड्यूल नहीं है? ऐसा हो सकता है कि इंडिया में कोई ऐसा बैंक हो जो नॉन शेड्यूल है? Yes, this can happen. India में ऐसे बैंक्स हो सकते हैं जो कि नॉन शेड्यूल हो, और वो बहुत सारे ऐसे कोऑपरेटिव बैंक्स हैं इंडिया में जो कि नॉन शेड्यूल है की कैटेगरी में आते हैं। नॉन जो कोऑपरेटिव बैंक्स आते हैं, जरूरी नहीं है कि सारे के सारे कोऑपरेटिव बैंक्स, बट कुछ ऐसे कोऑपरेटिव बैंक जिनके पेड अप कैपिटल 5 लाख नहीं है, जिनके पास इस तरह की सुविधा नहीं है Financial अकोमोडेशन की या रेमिटेंस फैसिलिटी उनको नहीं आरबीआई ने दी, तो वो बैंक्स आपके नॉन शेड्यूल में आते हैं। But there is a no such number जो आपको आरबीआई वेबसाइट पर भी नहीं मिलेगा, there is no such number कि कितने आपके नॉन शेड्यूल Commercial बैंक्स हैं। बट हाँ, few of the cooperative banks are the non schedule commercial bank. Also the local area banks are also known as the schedule commercial. Local area banks को भी हम नॉन शेड्यूल Commercial बैंक्स की कैटेगरी में डालते हैं। इसके अलावा बहुत सारे बैंक्स होते हैं, public sector, private sector, foreign banks, regional rural banks, payment banks and the small finance bank. ये सारे अलग अलग तरीके के बैंक्स हैं, इनका सबका अपना अपना फंक्शन है। और इसके अलावा एक कोऑपरेटिव बैंक्स भी होते हैं, कोऑपरेटिव कोऑपरेटिव बैंक्स भी होते हैं, तो इनके ऊपर भी बात करेंगे। तो ये उम्मीद करता हूं ये जो चीज मैंने आपको बताई अभी वो आपको बिल्कुल समझ में आ गई होगी। शेड्यूल Commercial Bank मैंने आपको डिफाइन किया और उसी के अकॉर्डिंग आपको नॉन शेड्यूल Commercial बैंक्स की डेफिनेशन भी समझ में आ गई होगी। तो यहाँ पर जो Commercial बैंक्स हैं उनको हम बहुत सारे भाग्स में, बहुत सारे चीज़ों में डिवाइड करते हैं जिनको हम समझते हैं। पब्लिक सेक्टर कौन से हैं, प्राइवेट सेक्टर कौन से हैं, फॉरेन कौन से हैं, RRB, LAB, SFB and the payment bank कौन कौन से हैं, पेमेंट बैंक कब हुआ, क्या हुआ, कैसे स्टार्ट हुआ, कैसे लाइसेंस मिला, पब्लिक कौन से हैं, प्राइवेट सेक्टर कौन से हैं, फॉरेन बैंक कौन से हैं, बहुत अच्छे से डिस्कस करूंगा। उससे पहले आज की क्लास को यही मैं विराम दूंगा। ओके, मेरी क्लासेस जो रहेंगी वो छोटी-छोटी रहेंगी, ज़्यादा मैं लंबी-लंबी क्लासेस नहीं रहूँगा, क्योंकि ताकि आपके ऊपर ज़्यादा बोझ ना पड़े। देखो, पढ़ाने को मैं यहाँ पर एक घंटा भी पढ़ा सकता हूँ कंटिन्यू आपको Banking Awareness की class, but according to me जो सही पैटर्न है कि इतना समझ लिया बस इतना आप समझो, क्योंकि ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं Banking Awareness जो समझनी ज़्यादा जरूरी है, कंसेप्ट क्लियर करना ज़्यादा जरूरी है rather than completing the syllabus. Syllabus की तरफ कंप्लीट करने के लिए मत भागो, कंसेप्ट क्लियर करो, क्योंकि कंसेप्ट ऐसी चीज है जो कि Banking Awareness में आपको करनी है, कंसेप्ट क्लियर करने हैं जो कि आपके इंग्लिश में बहुत हेल्प करेगा आपको। यहाँ पर as per the PO exam is concern आपको करंट अफेयर्स में वर्क करेगा, आपको डिस्क्रिप्टिव में कंफर्म आपको हेल्प करेगा, आपको आरसी समझने में हेल्प करेगा। तो इसलिए बेस अच्छा करना चाहिए। जितना समझा रहा हूँ छोटा छोटा थोड़ा थोड़ा रोज समझाऊंगा ताकि आप उसको दिमाग में घुसा सको और उसको अच्छे से कर सको, रिवीजन अच्छे से कर सको, राइट। और आपको बोझ भी ना लगे। मान लीजिए मैंने एक घंटे की वीडियो पढ़ा दी पूरी की पूरी और आपसे वो कंप्लीट ही ना हो पाई क्योंकि बाकी सब्जेक्ट्स आपको इतना ज़्यादा टाइम देना होता है, तो मैं उतनी करवाऊंगा जितना आप टाइम दे सको एक दिन में और आप उसको अच्छे से समझ सको। सो यहाँ पर आज मैंने आपको ये शेड्यूल नॉन शेड्यूल समझा दिया, बहुत सारे टेक्निकल टर्म्स भी यहाँ पर समझाई मैंने आज आपको, और बहुत सारे टेक्निकल टर्म्स टेंशन मत लेना, आने वाले क्लासेस में धीरे धीरे कंप्लीट हो जाएंगी, जैसे मैंने आपको छोड़ा, इवन ये टाइप्स ऑफ बैंक भी छोड़े। ओके, तो कल की क्लास में जो मैं डिस्कस करूंगा वो डिस्कस करूंगा, मैं क्या डिस्कस स्टार्ट करूंगा, बैंक के जो फंक्शन है, बैंक के जो फंक्शन है जो कि है डिपॉजिट एंड लेंडिंग। डिपॉजिट से मैं स्टार्ट करूंगा सबसे पहले कल की क्लास में, और डिपॉजिट में मैं इनिशिएट करूंगा टाइप ऑफ डिपॉजिट की, डिपॉजिट के टाइप क्या होते हैं, ठीक है। लाइक बहुत सारे अकाउंट्स बैंक ओपन करता है, बहुत तरीके के अलग अलग तरीके के अकाउंट्स बैंक ओपन करता है, जिसको हम जनरल भाषा में सेविंग अकाउंट है आपका, आपका जो नॉर्मल खुलता है करंट अकाउंट आपका, और भी बहुत बहुत सारे अकाउंट्स होते हैं जो बैंक ओपन करता है, उन सभी की डिटेल डिस्कशन करेंगे। उसके बाद हम चलेंगे केवाईसी के ऊपर, मनी लॉन्ड्रिंग के ऊपर कि आखिरकार मनी लॉन्ड्रिंग क्या होती है, कैसा पैसा एक विद कैसा पैसा ब्लैक मनी वाइट मनी, वो सब फंडे आपने देखोगे तो वो आने वाले दो चैप्टर्स इसी के ऊपर आएंगे। पहले चैप्टर में हम डिपॉजिट के बारे में समझेंगे, अगले चैप्टर में, उससे अगले चैप्टर में हम केवाईसी नॉर्म्स के बारे में समझेंगे। और बस इसी तरह से बने रहिएगा मेरे साथ, जुड़े रहिएगा मेरे साथ, लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, सेशन को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर आप हमारे Mock Test परचेज करने जा रहे हैं तो डेफिनेटली डिस्क्रिप्शन में आपके लिए लिंक है, वहाँ पर क्लिक कीजिए, आपके लिए Mock Test की सीरीज़ अवेलेबल है, बहुत ही क्वालिटी के Mock Test आपके लिए अवेलेबल है, ऐप स्टोर भी अवेलेबल है और आपके लिए वेबसाइट पर अवेलेबल है, हिंदी इंग्लिश दोनों में है। प्री प्लस मेंस का एनुअल पैकेज आप परचेज कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक क्लिक कीजिए, you will be moving to the our website और द ऐप, जो भी आप चाहें, ठीक है। बहुत ही कॉस्ट इफेक्टिव हैं ये मॉक आपके, और जो भी आपके मार्केट में रेप्यूटेड आप जिनको मानते हैं Mock Test, उनके टक्कर के और उनके बराबर के, और इवन कहूँगा टॉप नॉच क्वालिटी के हमारे मॉक हैं और एग्जाम रेलेवेंट हैं, right. Take care, bye bye, see you in the tomorrow class. Like ज़रूर कर दीजिएगा।